आपका लोक सभा, राज सभा यों बिधान सभा बिधान परिशद एक त्रिष्टी में देखना है इसको अधार है लोक सभा, राज सभा, बिधान सभा और बिधान परिशद अधिकतम सदस्यापका लोक सभा में 552 होता है 530 राजियों से और 20 केंदर परदेश से और 2 राशपती द्वारा नमित राज सभा में आपका 250 होता है 238 राजियों वगेंदर परदेश केंदर सासीत परदेश से पलस में 12 राश्पती द्वारा नमीद बिधान सभा में आपका 500 निउनतम 60 सदसे परंतु कुछ राज इसके अपवाद है बिधान परिशद में राज बिधान सभा के सदस्यों की एक तिहाई होता है बरतमान संख्याब का लोक सभा के 545 है 524 राजियों से और 19 केंदर सासीत परदेश से और दो राश्ट पती द्वारा नामित राज सभा में आपका टोटल अभी 245 है 225 राजियों से पलस में 8 केंदर सासीत परदेश से और 12 राश्ट पती द्वारा नामित बिधान परिशद में मातरि 6 राजियों में बिधान परिशद है उत्तर परदेश, बिहार, महराष्ट्रा, आंधर परदेश, कर्णाटक, तिलंगाना सर्वधिक सदस्य संख्या वाला राज आपका उत्तर परदेश है जिसमें 80 सीठ है लोक सभा में और राज सभा में भी उत्तर परदेश है 21 सीठ है बिधान सभा में आपका है संभधिक सदस्व संख्यावाला राज उत्रपरदेश, महराश्ठ, पछिम बंगाल, आंधरपरदेश, भिःधान परशद में आपका उत्रपरदेश में सोभ, महराश्ठ में 78, भिःधार में 75. निम्तम सदस संख्या वाले राज आपका है गोवा नागालाइंट सिकीम एवं सभी केंदर सासित प्रदेश दिली को छोड़कर मात्र एक-एक सीठ है गोवा पुदुचेरी एवं सभी प्रवर्ती राजे असम को छोड़कर मात्र एक-एक सीठ है गोवा मिजोरम सिकीम पुदुचेरी आपका 30 सीठ है और विधान परिशद में आपका तेलंगाना 43 है लोकसभा का प्रकार है अस्थाई सदन और राजसभा का अस्थाई सदन और विधान परिशद का अस्थाई नोड़ समाप्त किया जा सकता है परन्तु बिघडित नहीं, गठन से संबंदीद अनुचेद, लोक सभा से आपका लोक सभा अनुचेद 181 में दिया है, रज सभा 80 में दिया है और विधान सभा बाग चो अनुचेद 168 से 12, गठन संबंदी प्रवधान अनुचेद 170 में, विधान परिशद आपका परिशद म अनुछेद 179 के तहट संसद को किसी राज में बिधान परिशद को अस्थाफित करने और समाप्त करने का अधिकार सदस्य बनने हेतु आयू लोक सभा में आपका 25 बरस आयू नियुनतम है और राज सभा में नियुनतम आयू 30 बरस आयू है और बिधान सभा में नियुनतम आय 25 बरस आयू आउसक है और विधान परिशाद में निम्ता माई 30 बरस आयू आउसक है विशेश आपको देखते हैं आपको लोक सभा में कारेकल 5 बरस है परन्तु इस ओधी के पुर्व भी मंत्री परिशाद के परमांस पर वा राश्पत्री द्वारा बिगाटित की जा सकते है लोक सभा के आपका हुआ और यह आपका हो गया विधान सभा राज सभा राज सभा यह कभी भंग नहीं होती बल्कि इसके एक तिहाई सदस से परतेक दूसरे बरस की समाप्ति पर आउकास करहन कर लेते हैं परतेक सदस छो बरस तब राते हैं अब आपका बिधान सभा देखते हैं आपका राज सभा था कारेकल पांच बरस है परन्तु इस ओधी से पुर्वक मुख मंत्री के परमस परवराज पाल दौरा बिगाटित की जा सकती है अब बिधान परिशत देखते हैं यह कभी भंग नहीं होता बल्कि इसके एक प委 करन परिशत का सदस से रहता है नेक्स बंग देखते हैं अब होता है अच्शी की अंब पाधिकारी और का लोक अध्यक्ष और उम्प अध्यक्ष है और को सभा पति और उप सभा के सुल राज शभा हाँ अध्यक्ष और उप ड्यक्षा और विदहान परिसेद सभापते आयंद्याँ लोक अभडाबब सवोग इंद्य। राज सभा में उच्छ सदन और विधान सभा में निम्च सदन और लोगप्रिय सदन और विधान परिशद में उच्छ सदन गडपूर्ती यानि की कुरम के लिए अवस्चक सदस्य कूल संख्या का एक बटा दस लोक सभा में और राज सभा में कूल संख्या का एक बटा दस विदान सभा में भी कूल संख्या का एक बटा दस और विदान परिशद में भी कूल संख्या का एक बटा दस नेक्स पॉइंट देखते हैं, भारत के परमुख पदाधिकारी एक दृष्टी में, निर्वाचक मंडल दोरा निर्वाचित पदाधिकारी, पद अनुछेद, निर्वाचन संबंदित अनुछेद, नियुन्तम आयू, अधिक्तम आयू, सपत ग्रहन कोन करवाता है, त्याग पत्र किसे संब्धित करते हैं राष्ट पती आपको अनुछेद बावन में मिलेगा और निर्वाचत संब्धित अनुछेद चोगन में मिलेगा इसमें नियुतम आयू आपको 35 बर सुना चाहिए और सपद ग्रहाण कौन कराता है सुप्रीम कोट का मुखनय अधीस आपको सप त्याग पत्र किसे संब्धित करता है आपको उप राष्ट पती को त्याग पत्र देता है राष्ट पती आपका अनुछेद तिर्सट में दिया गया है और निर्वाचन संब्धित अनुछेद आपका छाचट में है और उप राष्ट पती के लिए नियुतम आयू 35 बर सु ग्रहन कौन कराता है आपका राष्टपती कराता है और त्याग पत्र भी राष्टपती को देता है नोट देखते हैं राष्टपती के निरवाचक मंडल में राजसभा लोकसभा और राजियों की विधान सभा के निरवाची सदसे सामिल होती है होते हैं जब कि उप राष्ट के निर्वाचक रूपराश्ट्वति के निर्वाचक मंदल में किवल सन्सद के दोनों सद्नों के निर्वाची सदा से सामिल होते हैं next one देखते हैं अन्य पदाद गिक्कारी आपका पद संबंदित अनुछेद निर्वाचन से संबंदित अनुछेद निंतम आयू निर्वाचन चयन और सपत ग्रहन और त्याग पत्र जिसको देते हैं लोकसभा अध्यक चापका अनुछेद नमासी में मिलेगा निर्वाचन से संबंदित अनुछेद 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 निर्वाचन से संबंदित लोक सभा सदस्यों के रूप में पहले से सफ़त ग्रहां अध्यक्ष को आपको लोक सभा सदस्य आई निर्वाचन जन्ता द्वारा परत्यक्ष चुनाव से और सफ़त ग्रहाण आपको राश्पती द्वारा नेक्स्ट पांड देखते हैं उप सभापती आपका आई होता है तीस ब्रस निम्तम आई और चैन की प्रक्रिया राज सभा सदस्य के रूप में पहले से सफ़त ग्रहाण और राज सभा सदस्य के रूप में सभापती को त्याक पतर देता है राजपाल को ही र्यक पतर देता है बिधान सभा सदस्य आपका अनुछेद क्छोड चेतर में और प्रक्रितasten फटीस परउस होता है जन्ता द्वारा प्रत्यक्श निरवाचन होता है और निक्ती होता है राजपाल द्वारा बिधान सभा अध्यक्र्ण को त्याग बत्र रद है नेक्र्ण कि बिधान परिशत सदस्य को देखते हैं नुचेद 173 में है आयू होना चाहिए आपको 30 बरस मिनिमम आयू और अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन होता है बिधान परिशत सदस्य का और नियुक्ति होता है आपका राजपाल द्वारा और सभापती को नोट उप्योग सभी पदों में अधिक्तम आयू निश्चित नहीं की गई है यह हम लोग देख रहे थे आपको अन्य पदादीकारी का निर्वाचन सपत ग्रहन और त्याग पत्र और उसके साथ आयू अब हम लोग देखते हैं भारते सविधान की अन्य देशों के सविधान से तुल्ना देश अपका भारत ब्रीटेन अमेरिका रूस जपान फ्रांस जर्मनी में चैना के पिसेश्पा का लिख है विसेश्पानम अलिखी है अमेरिका भी लिख्यत है और जपान nuclear फ्रांस फीली की थैक एक और आपका बीटेन है कि सरित है भारत और देन लजowe है और अमेरिका कठोर है रूस कठोर है और जपान कठोर है फ्रांस कठोर है और जर्मनी कठोर है एकात्मक संघात्मक आपका भारत में एकात्मक लक्षड सहीत संघात्मक व्यवस्था है ब्रेटेन एकात्मक है और अमेरिका में संघात्मक है और रूस संघिये है एकात्मक ज जपान में है एकात्मक जपान फ्रांस में संघीया आपका जर्मनी में संसाधिय अध्यक्षिय लोकतांत्र आपका संसाधिय लोकतांत्र है भारत में ब्रिटेन में भी संसाधिय लोकतांत्र है और अमेरिका में अध्यक्षिय लोकतांत्र है और रूस में अर्ध अध्यक्षि और अधर संसदिये हैं और जर्मनी में संसदिये गड़तंत्रे हैं संसदिये संपव प्रभुता आपका सविधान की सर्वचता है और संसदिये संपव प्रभुता है ब्रिटेर में सविधान की सर्वचता है अमेरिका में सविधान की सर्वचता है जपान में और संसद की सिमि गडतंत्र और राज़ दंतर गड़तंत परधान आपका भरत में सवनदानिक गरतंत्र बिडेन में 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 गडतंत अमेरिका में है रूस में जपान वहतने सेज में फ्रांस्ट अधर्मनी भी गड़तंत्र है कि decisions करें राश्पति भारत में आपका नाम मात्र का एवं परत्यक्षिंद्रवाचन है अमेरिका में आपका कारेकारी परधान परत्यक्षिंद्रवाचन है राश्पति और रूस में आपका कारेकारी परधान एवं परत्यक्षिंद्रवाचन है राश्पति प्रांस में और कारीकपरी परधान प्राथ्यक्ष्त निर्वाचन हर जर्मनी में नामOkay परधान बहूं प्रात्यक्ष्ण निर्वाचन हर्विय और फ्रांस में दीव नगरिक्ता और जर्मनी में आपका सैधानित एकल नगरिक्ता बिधी की शम्यक प्रकिरिया बिधी द्वारा स्थापित प्रकिरिया अपका भारत में बिधी द्वारा स्थापित प्रकिरिया और बिटेन में बिधी का साशन अमेरिका ने बिधी का स्था प्रक्रिया नेक्स पॉइंट देखते हैं बिटेन का सविधान राज राज अध्यक्ष बंस परंप्रा के अधार पर होता है अलिकीत शविधान चाटर लाट्स अधिनियम याम रिती रिवाज परंप्राओं पर अधारिता है दो सदन हाउस अफ लॉड उच सदन याम हाउस कमनस नीम सदन सम्राट क्राओं कारेपालिगा का नाम मत्र परमुखोता है जबकि वास्तलिक परमुखपरदान बंद्री होता है अमेरिका के सविधान अध्यक्षी एवं संगहात्मक सासंप्रादी है राश्पती ही राज्य एवं कारेपालिका का परमुख है दोहरी नागरिक्ता यथा सौतंत्र नियाईपालिका है संग एवं राजियों का अलग सविधान है संसद के दो सधन प्रतिदी शभा वसिनेट है अविनासी राजियों का अविनासी शंग है जर्मनी का सविधान बर्तवान सविधान बर्श में निर्मित वा प्रवर्दित है संगे सासन यवं संसदिये सासन प्राली राष्पतिनाम मात्र का परमुख तथा वास्त्रिक परमुख चांसलर दिवस सधन आत्मक के बुंदे अस्तरात वा बुंदे अस्टांग उच यवं निम दोनों सदन है नेक्ष्ट प्रांस का सविधान बर्श निम सदन एवं सीनेट उच सदन राष्पति राज एवं सासन दोनों का परमुख दच्छ अपरिका का सविधान बर्श निम सविधान एका आत्मक सासन विवस्था राष्पति सासन एवं राज दोनी का दियाक छे दीव सदन आत्मक नेशनल असेंबली निम सदन एवं नेशनल काउंसिल उच सदन नेक्स पॉइंट चीन का सविधान पर सुनेशों प्यासी में चोथा सविधान लागो हुआ संसद एक सदनिय है नेशनल पीपूल्स कांग्रेश विधेई का हिंश भी उच पदधिकारी की नियुक्ति करती है एकात्मक सासन प्राली प्रधान मंत्री सरकार का प्रधान होता है राज का नहीं कनाडा का सविधान संग्य सासन का परमुख गवर्नर ब्रिटिस महरानी द्वारा नियुक्ति सक्तियों का बीत्र चार सूचियों में है दिव सदनात्मक हाउस अफ कॉमंस नीम्न या अमसीनेट उच्च प्रांतों का परमुख डिप्टिक गवर्नर होता है हम लोग नेक्ट वीडियो में देखेंगे संसद की प्रमुख समीतिया अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ना किया है तो कर ले ताकि अगरा वीडियो जैसे अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले थैंक्यू